नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स करें लिए सब्सक्राइब करें शिमारू आटर्टेन्में शिमारू उड़ा, लिए सब्सक्राइब करें शिमारू । लड़ शिखाई झाल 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 जलो मेशन जास्थ पाजो जास्थ मेशन मेशर, विजयर मलोट्रा, रिपोर्टिंग तर्ड़ सांद्ड, सित डावन, थाक्यू येस विजय सर पिछले मैंने बॉडर पोस्ट पर हत्यार ले जाने वाले ट्रक का एक्सिडेंट और आम्स डीपो में लगी आग की इंक्वारी का जो टास्क आपने मुझे दिया था मैंने उसकी रिपोर्ट तयार कर लिए सर पता चला है की कोई हाथसा नहीं बलकि एक साज़िश थी जिसका मकसद था हत्यारों की चुरी इसका मतलब इस रैकेट में हम में से कुछ लोग शामिल है ये केस हमें मिलिटर इंटेलिजन्स को सौंपना होगा सर मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कल जो हत्यारों से भरा ट्रक जाने वाला है उसे बॉड़ो पोस्ट पर पहुँचानी की जिम्मेदारी मुझे सौंपती जाए अगर इस बार ऐसा कुछ होता है तो हत्यारों की लोटेरे बे नकाब हो जाएंगे ओके पापा ये प्लेन उड़ता क्यों नहीं है बड़े बुर्बख है भाई हमरे बेटे अरे खिलावना कमी उड़ता है का तो मुझे उड़ने वाला प्लेन दिला दो न अरे आप बड़े तो हो जाएंगे जी फिर देखिए लोगों के पास इतना कार नहीं होगा अरे सीख लेगा जी एबी सीडी कौनसा इंडिया छोड़ कर जा रही है लेकिन उसकी उम्र तो जा रही है इतना बड़ा हो गया है ना आपने कभी उसे कोई किताब दिखाई ना उसने कभी कोई स्कूल देखा आपको जरावी फिकर नहीं हो दी इस बात पर का हूँ अबलदेव बड़ भाईया दीके साब एक अर्जेंट मीटिंग बुलाएं इक काई की मीटिंग है जी यह तो हम पूचा नहीं बस इतना मालूम है कि सब को बुलाएं और सुबधार प्रताप सिंग भी आ रहा है अरे वो तो ठीक है लेकिन पिछली बार जो डीके साब को हधियार पहुचाए थे उसके पाईसिका का हुआ अरे दिये है ना यह पेटी भरक दिये है यह कितना है रे बड़ भाईया इतना गिंती तो हम नहीं जानता हूँ तुम का हो तो वज़ान करके देख लेते हैं पेटी के साथाट किलो तो होगा जरूर अरे नहीं नहीं इसका कोई जरूरत नहीं तुम तुम जाकर नुकर पर इंतजार कर हम कपड़ा बदल कर आता हूँ आप वही डूटी कर रहे है ना जिसके लिए सरकार ने आपको यह वर्दी दी है अरे तुमको नहीं मालूम का जी डूटी ही तो कर रहा हूँ कर रहे थे अब नहीं कर रहे हो पहले तीन हजार रुपए हर पहली तारीख को आ जाते थे अब किसी भी तारीख को लाख रुपए आ जाते हैं मैं पूछती हूँ क्यूं क्या कमी है हमारी जिंदगी में का जाहिल औरत है भाई हम जीना चाहता हूं ऐस करना चाहता हूं अपने देश को बेच कर तो तुम का चाती हो जीवन भर बंदू को ठाए घूमता रहूं और एक दिन दुस्वन की गोली छाती में लेकर मर जाओं अरे विद्वा होने का बहुत अर्मान है का वो विद्वा सुहागन से उची होती है जिसका पती देश के आन पर शहीद होता ह मैं आपको गोली खाकर मरती तो देख सकती हूँ आपके माते पर घद्दारी का दाव नहीं देख सकती है आखरी बार कह रही हूँ मेरे साथ वफा भले ही ना करो लेकिन वतन के साथ घद्दारी करोगे तो कभी माफ नहीं करूंगी हम का सिखाने की कोसिस मत कर पाइसा के ल भाईया सुबेदार परतार सिंगी आ गए क्या हो से ना हमेशा तो टीके लूटने के बाद हत्यारों की डेलिवरी लेने आते थे आज अचानक लूटने से पहले कौन सी मीटिंग करने आ रहे हैं हमने ये मीटिंग इसलिए बुलाई है कि कल तुम लोगों के चार्ज में जो हत्यारों का ट्रक बाउडर पर जाने वाला है उसे तुम लोग आसानी से नहीं लूट सकते क्यों? क्योंकि तुम पर एक और इन चार्ज आ रहा है मेजर विजय मलहोत्र ये खबर आपको कहां से मिली सर? हमारे चोथे पार्टनर जस्वंत दलाल से जो मेजर का ड्राइवर है मेजर विजय मलोत्रा तो बहुत सखत आपिसरा है उसके रहते हुए टेरक तो का एक ठो कीला ना ही निकाल सकते ऐसे मौके बार बार नहीं आते ट्रक में लेटस्ट और हातों हात बिखने वाले दस करोड के हत्यार है हम चारों पार्टनर्स को धाई धाई करोड मिल सकता है धाई करोड? चाहे कुछ भी हो हम उन हत्यारों को हासिल करके रहेंगे बेस्ट ओव लक जेंटलमन लोग्बर बेस्टेबर बार नहीं हो जो तो बार नहीं हो इस्टेबर पके बार बार इस्टेबर नहीं करोड़के बार दावरान तोफ और टैंकों से खेलने वाले फॉजी पॉलिस के तमंचों से डरा नहीं करते मिस्टर तीनो कमाल है यार मैं इतने चुपके से आया फिर भी तुझा पता चल गया और क्या हम फॉजीों की दो नहीं चार आखें होती है अरे भाय साव आप नमस्कार भावी जी आज ये अचनक क्या से आना हुआ श्री दिनेश कपूर सब इंस्पेक्टर पॉलीस दिली से सीधा आप लोगों के पास एक खुशकबरी सुनाने आये है सुना देजिये बिलकुल नहीं सबसे पहले आपके हाथ का बना हुआ बढ़ियासा अच्छा सा नास्ता उसके बाद खुशकबरी दन खुशकबरी ये है कि मेरा प्रमोशन हो गया है और चार रोज के अंदर मुझे मुंबई में डूटी जॉइन करनी है अरे वाह कॉंग्रेचुलेशन थैंक्यू बाभी दिनु अल्द बेस्ट थैंक्यू और इसी खुशी में हम लोग आज शाम की फ्लाइट से शिम्रा जा रहे हैं यह रहे फ्लाइट की टिकेट्स मिस्टर विजा मलोतरा मिस्सिस कीता मलोतरा मास्टर राजू मलोतरा एंड मिस्टर दिनेश कपूर यार दिनु हम लोग नहीं जा पाएंगे देख मैंने राजू को प्रॉमिस किया था कि वो फर्स्ट आएगा तो हम सब लोग हिल स्टेशन जाएंगे आज जो कंसाइनमेंट के ट्रक्स बॉर्डर जाने वाले हैं उनका इंचार्ज मैं हूँ तो ठीक है उसका चार्ज तो किसी और को दे दे अगर ये चार्ज आफिसर ने दिया होता तो मैं किसी और को सौप देता मेरे दोस्त ये असाइनमेंट मैंने खुद मांग कर ली है यार तूने तो मेरा सारा प्लान ही खराब कर दिया कोई बात नहीं मैं आज ही मुंबई चला जाता हूँ जसुन दलार रिपोर्टिंग सर जीप तयार है सर तुम रखो मैं आ रहा हूँ गाड़ी रूख ले है ट्राइवर गाड़ी पीछे लें सर ये ट्रक क्यों रूख दिया सर डिपरेंसल का आयल निंग हो गया इसलिए भील जाम हो गया मैं, हेड़कॉर्टर्स को कॉंट्रेक्ट करने की कोशिश करते हैं हेलो, हेलो, वार्लेस को क्या होगी, सुपिधार साथ, सार, यहां इस ट्रक की सिक्यूरिट के लिए आपके साथ कुछ जवान रुकेंगे, सार, वाकी ट्रक्स और जवान मेरे साथ आके चलेंगे, पासी की चौकी से मदद लेकर आता हूं, सार, कोई शक, नो सार, कर दोूल सार, क्यूल सार, कि लिए, सार, कथ लिए, सार... कि अईक बला खबसे हुआ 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 याई अर्रामजादो यह त्यार किसी राजा के तिजोरी में जमा सोने से नहीं बलकि 90 करोड हिंदुस्तानियों के खून पसीने से कमाई पैसों से बनवाई जाते हैं तेश की रक्षा करने की शपत लेकर तेश को लूटने वालो तुम्हारे जिस्म पर इस वर्दी का होना इस वर्दी का अपमान है हमें अरेस्ट करके आपको दूई चार तामबा पीतल के मेडल के सिवाए और कुछ नहीं मिलेगा हम रापार्टनर बन जाओ हम आपको आदा हिस्सा दे देंगे तुम मुझे खरीदना चाहते हो क्या कर लेंगे खामोश अकेले हम फौजियों की इमानदारी से इस तरंगे की आपरुबची है वर्नदेश का वजूद मिठ जाता सूरज के आकाश में डूबने से लोग नहीं सोते है सरदों पर जब हम जाकते हैं तब तेश चैन की नीच सोता है अगर हम ही अपने फर्जर जमीर का साधा कर बैठे तो तरंगे की जगा किसी और रंग का छंडा आजाएगा यू अर अंडर अरेस्ट अरेस्ट क्टे सुप वज झाह प्जड़ बुव जाह प्रिफ जुव जुव तर बाद हो जर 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 लगा लगताभा लोग जिता अजससा इडको सबताइब। लग लगताब। लगे लगताब। लगे लगतात lead सर्थ आस्ट्रेलिया से इंटिपोल का फैक्स आया है फॉरण एसीपी दिनेश कपूर को मैसेज दो मुझे अरजन्ट मीटिंग करनी है गुड मॉर्निंग साथ मॉर्निंग प्लीस सट डाउन जसुन दलाल रिपोर्टिंग सर ये जसुन दलाल है एस्ट्रेलिया इंटरपोर्ट से खबर मिली है कि दुनिया में घार कानूनी ढंक से हत्यारों का बिजनस करता है और ये आज टेट पास्ट कारगो शिप से मुंबई आ रहा है अगर हम उसे पकड़ ले तो यहां गैर कानूनी ढंक से हत्यारों का बिजनस करने वालों के बारे में हमें उससे पता लग सकता है मैंने ये सीक्रेट मीटिंग इसलिए बुलाई है कि इसकी खबर बाहर किसी को ना होने पाए वरना जस्वन्त को पकड़ने का ऑपरेशन आपके अंडर में होगा और हमें वो हर हाल में जिन्दा चाहिए जिन्दा हो किसा झाल झाल पुलीस कोई आदमी जिन्दा चाहिए तुम्हें क्या करना है तुम अच्छी तरह जानते हो एक बात का ध्यान रखना जस्वन्त किसी भी क्रिमत पर पुलीस के हाथ में नहीं आना चाहिए पर हाँ, इसमें मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा ठीक है जस्वन्त भाग नहीं सकता शिप के चारों तरफ वारकर से ज्यादा पुलीस के आदमी है जस्वन्त आ गया है मुमिंट शुरू करूँ येस मुझरिम को होता है जो बाहर खुम रहे हैं वो वरकर्स नहीं पुलीस है पुलीस? पुलीस वालों की पहचान उनके कपड़ों से नहीं जूतों से होती है अगर तुम यहां से निकलना चाहते हो तो जैसा मैं कहता हूँ पैसा करो अगे सर जस्वन कही नजर नहीं आ रहा है यहां कोई नहीं है सर यहां कोई नहीं है सर सर जो कंटेजर बार आ रहा है जस्वन दूसी में है उसके साथ एक आदमी और है सर अगराब बोटर जें तो कंटेजर को गेर ले अलो अलो येस अल्यूनित हैलर्ड जो कंटेजर बार आ रहा है उससे चारो अर से गेर लो कंटेनर रोको रोक तो कंटेनर कंटेनर नीचे लाओ कोई गोली नीचे लाएगा हमे ये जिंदा चाहिए कोई थे आएगरू कभा कपना थाएगर राट किर भे लाएगर आ प्रशोह रखें आ वाँ आ वाँ आ आ खेंग आ आ आ आ त अ necesब आ आ आ आ आ आ आ पन आ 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 यहां तक मैंने वो किया जो तुमने कहा अब तुम वो ही करोगे जो मैं कहूंगा गाड़ी रोको रोको deficके हाट ऑ थाट फक्वा टुमन अब भाट भूपर अप इहाटूबवर फ्रुम रेस वमेश de का सी inverse वेस अब खısर गोड, तुम आदमी काम के हो, लेकिन मेरा उसूल है, काम खतुम, आदमी खतुम. और मेरा उसूल है, आदमी खतुम, काम खतुम. सारी, नहीं, वो किलर चाहिए. एरपोर्ट, रेलों स्टेशन बाहर जाने के सारे रास्ते सील कर दीजे. और याद रहे, वो इस शहर से बाहर नहीं जाना चाहिए, समझे? दो हंचों का जोड़ा बिछड़ गयारे, गजब भयरामा जुलम भयरे. एक मिन कालर रोड, प्लीज. आप हिंदुस्तानी है? आप मुझे पैजाना? नहीं. नहीं? अभी? नहीं. नहीं. नहीं पैजाना. आप रोने क्यों लगे? यह बहुत दुख बरी कहान यह भया. एक बार कुम्ब का मेला लगा हुआ था. यहां ऑस्ट्रेलिया में? ने, इंडिया में. मैं और मेरा जुड़वा भाई सोहन. मैं मोहन. वह बाएं था मैदाएं था. और बीच में.. तुम्हारी मा थी? ने, बाप था. हम तिनों खुशे-कुशे जा रहे थे. तो अचानक वह मेरी बाएं लेके भागा. कौन बाप? ने, चौर. मैं कुछ ने कर सकाँ. मैं चिलाया. बापू. वह बैग लेके भाग रहा है. वह भी उसके पिछे भागा. कौन बाप? मेरा भाई.. चौर आगे था. मेरे बाई पीछे था. चौर आगे मेरे बाई पीछे, दोनों भाग रहे थे, बैचिल लाजा था और वो धड़ाम से गिर गया तुमारा भाई? मेरा बाप वो पिया हुआ था पुलिस जाकर उसको पकड़ लिया चोर को? मेरे बाप को और उसे मारने लगे पर तुमारे बाप को क्यो मारने लगे? वो उन्हें चोर समझ रहे थे इतने में हो भाग गया? चोर मेरा बाई तब से उसको आज तक ढूंड रहा हूँ चोर को? ने मेरे बाई को कमाल है लेकिन आपका भाई इंडिया में खोया आप उसे यहां की ढूंड रहे है? अरे बाई खोया होता तो बात अलग थी ना वो तो मौका देखके भाग गया है और उसे कोई ज़्यादा शौक नहीं था सिर्फ तो ही शौक थे एक तो कंगारू देखने का और एक पाकेट बारने का अब आपी बताए यह पाकेट बारने के लिए ट्राम से कोई अच्छी जगा है इसलिए मैं यह ट्राम कंड़क्टर के नोकरे कर ले सोचा कभी ने कभी यह पाकेट बारने आएगा और उसे देख लूँगा और उसे बिल लूँगा आ गया तुम्हारा भाई? तुम्हारा स्टेशन! सुनिये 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 मेरे बाप झाल जजा झाल मेरे खावो में जो आए, मेरी मिल्दा को चुराए मेरे खावो में जो आए, मेरी मिल्दा को चुराए, मेरा दिल थेड़काए, मेरा होश उडाए साजर, साजर, आएगा, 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 साजर नहराए जोम गे, मस्ती क्या चागई, देखा जब आए नग, मैं तो उप्षर मागई बदला ये रूप मेरा ऐसे, बदली में धूप थिले जैसे पहली बहार का नशा है, आखों में ब्यार का नशा है मुझे ऐसे तरपाए, मुझे वेसे पहकाई, मुझे वेसे पहकाई, मेरा तिल खेड़काई, मेरा होश उडार साजर, साजर, आएगा, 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 साजर आएगा, का नशा है होटो को जूमने बाहों को खामने आएगा एक दिन वो मेरे सामने मेरा महभूब मेरा यारा होगा वो चान से भी प्यारा कह दूंगी साथ लेके जाए डोली बाराथ लेके आए मुझे सीने से लगाए मुझे सासों में बसाए मेरा दिन धर्काए मेरा होश उड़ाए साजल साजल आएगा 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 साजल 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 आज के वैलंटाइंस दे के फंक्शन में मिस्स वैलंटाइन कौन बनेगी नहीं ही बनूँड़ी हाहा ओ मैं गॉट्टई किया हम मैं वाय गाड़ एंट हाँ वह माई पार की तो नहीं कमोसेट है। तो बमाई नहीं छाए है। यह है। नहीं स्टानी कि खोल जाब कर दो दो संobil चांडी है। यह मेरी नहीं गारी थी surrendered! खोलाओ... imminent इंडिसा अग किता, मजफी हैurarा के बाट मिशाधा और प्रेज जहा इंसे अप लेकिन इतनी बड़ी नहीं कि विक्यू उसका नुकसान नहीं दे सकता वोलो केतना वा हाँ, पचास, सो, दोसो, तीनसो, चारसो, पांचो तुम भी किया याद रखोगी, किसी रईस हिंदू सानी से तुम्हारा पाला पड़ा था येलो थेंक यू यू लवा, तुम्हारी हिमग्माट, के से मुझे टाच करने की कपड़ें रीटा के और बातें सीटा की पुलीस, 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 पुलीस Excuse Madam, ये इंडियाने नहीं आफसेली है क्यापगाय ले लिया आपने, बीस सदक पर गाड़ी लोकर बाते कर रहे हैं अगर बाते करना है तो गाडल में जाए प्यार महबत की बाते कीजिए, नाचिए, गाईए, कुदिए, मेरे बापा कुछ नहीं जाता, ट्राइटो अंडिसान में प्रॉब्लम। ओफिसा, हम लोग प्यार महबत की बाते नहीं कर रहे हैं, इन्होंने मेरी गारी का एक्सिदेंट करके डामिज किया है, देखे, प्लीज और एस्टिम। तो आप दोनों को मेरे साथ पॉली स्टिशन चलना पड़ेगा। प्रिती, क्यों बेकार में टाइम वेस्ट कर रही है। ओफिसर, हम अपनी कंप्लेट वापस ले लेते हैं। वेरी इंटलिजेंट गर्ली, इससे कहते हैं अंडेस्टानिंग, कुछ पाहने के लिए कुछ खोना पड़ता है, त्राइटो अंडेस्टान में प्रॉब्लम, ओके? I'll see you! कब और कहाँ? SHUT UP! तुम? हाँ मैं? तुम्हारा कोई भाई है? है? चुड़वा? हाँ? बच्पन में कुम के मिले में खो गया था? हाँ! अरे मैं उसे मिल चुका हूँ! कहाँ? जानते हैं वो ट्राम कंडुक्टर बन गया और तुम्हें ढून रहा है! अरे वो ट्राम कंडुक्टर मैं ही हूँ, मोहन! आप सोहन की बात कर रहे हैं! मैंने सोचा, सोचा, कि वो पाकेट मार से तरक्षी करके कार चौर बन गया होगा! और किसी की कार चौर ये करके सिगनल तोड़के भागेगा! और मैं इसे पकड़ लूँगा! यही सोच के मैं ट्राफिक पुलीस बन गया! ए बगवान ये कुम मिला तुने क्यों बनाएं? फ्रेंड्स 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 तुदेइ स्वैलेंटाइन्स डे यानि के प्रेमियो का दिन! जैसे के आप सब जानते हैं हर साल हम इंडिया क्लब मेए Mr. Valentine और Miss Valentine चुनते हैं और इस साल की Miss Valentine है Miss Preeti प्रीटी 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 के तीन सवालों का जवाब देगा उसे Mr. Valentine चुना जाएगा और उसे Miss Valentine के साथ डांस करने का और इनके खुबसूरत हाथ को चुमने का मौका दिया जाएगा Quiet, quiet, quiet please प्रीटी के एक चोटी सी शर्ट और है अगर आप इनके सवालों के जवाब नहीं दे पाए तो चुमने के लिए इनके हाथ नहीं इनकी खुबसूरत सैंडल होगी क्या हुआ? क्या आप मेंसे कोई भी इनके सवालों का जवाब नहीं दे सकता? मैं जवाब दूँगा विकी Give him a big head ओए पंगा बातले पापे कर यहार गया तो सैंडल चुमने पड़ेगी ओफ फिकर ना कर पापे जो उपर से नीचे तक चुमने के लिए हो उनका सर क्या और पाउं क्या सवाल पुछिए हाँ तो पहला सवाल प्रीथी का मन पसंद फल यानि के फ्रूट कौन सा है? वैसे तो दुनिया का सबसे मीठा फल मेहनत का होता है लेकिन अपनी ए मिस वैलंटाइन तो मेहनत से मीलो तूर है इसलिए इनकी पसंद का फल आम संत्र या मसंभी तो हो इनी सकता क्योंकि उन्हें खाने के लिए छीलने की मेहनत करनी पड़ती है इसलिए इनकी पसंद का फल वो है जो सीधा मूँ में डाला और कप यानि की अंगूर और अब दूसरा सवाल प्रिती का फेवरिट स्पोर्ट यानि की खेल कौन सा है अब जैसा आदमी का नेचर होता है उसे वैसे खेल पसंद आते है और इनका नेचर तो लड़ाई जगडा और मार पीट का है इसलिए इने WWF की कुष्टी पसंद है खुब बहुत खुब इस इस दो राइट आंसर थैंक यू, थैंक यू इनसे कहो सीधा सीधा जवाब दे गुमाफिर आके बोलने की क्या जरुश है ओई गुमाफिर आके देता है तो क्या हुआ देता दो सही है ना और अब आखरी सवाल प्रीती को दुनिया के साथ अजूबों में से कौन सा अजूबा सबसे ज़्यादा पसंद है माफिछ चाहता हूं लेकिन ये जवाब भी मुझे कुछ गुमाफिरा करी देना पड़ेगा हाँ हाँ चलेगा इरे जो अजूबा पसंद है वो इनकी समझ से बिलकुल अलग है ये खुद तो प्यार के नाम से भी नफरत करती है और पसंद उस अजूबे को करती है जो प्यार की निशानी है यानि सिंबल आफ लव ताज महल इस साथ के मिस्टर वैलंटाइन है मिस्टर विकी दोस्तों मिस्टर वैलंटाइन ने तो तीन मामूली से सवाल पूछे वैसे आज वैलंटाइन के दिन सवाल ही पूछने थे तो दिल जिगर जान के पूछती तो मैं वो भी बता देता के इनके दिल में क्या है My foot देखो तो तुम्हारे सीने में जो दिल है वो हिंदूस्तानी है और हिंदूस्तानी दिल आवारा नहीं होता यह चाहता तो सारी दुनिया को है लेकिन मिटता किसी हिंदूस्तानी पर है आज की वेलंटहेन दिन दी में आप सब शामिल हो सकते हैं Come on, Tweetie! Come on, Vicky! तेरा रंग बले बले, तेरी चाल बले बले तेरा रूप बले बले, तेरो गाल बले बले देखा तुझे तुम जे प्यार हो गया तेरे खयालों में ये दिल खो गया ओ नयो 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 मेनो दिल तेरा नयो चाईदा एक तुई मेरे नाल नयो जचता हाँ ढोल जानी, ढोल जानी मेरे पास आदरी महरवानी जूट बोलना, जूट बोलना नियत में है तिरे बैमानी ओई कुर्ती तेरी छीट दीदू पट्टा तेरा लहरिया हिंदूस्तानी रानी बंजार आजा की तु गोरिया मैं कुडि पंजाब दी मेरा रेशं परू मालवे मैं कुडि पंजाब दी मेरा रेशं परू मालवे जिंदकी बर्भुले का ना करदूंगी वो हालवे ओ नयो नयो ओ नयो तेरे बिन दिल नयो लगदा नयो नयो तेरे बिन दिल नयो लगदा नयो लगदा तुझे देखते ही हाय दिल मेरा नचदा ना देख चलने चलने दिल फेक चलने चलने मुझे छोड चलने चलने ना छेन चलने चलने इसको संभलो ये बेकार हो गया मेरा यार बले बले दिलदार बले बले इनकार बले बले एकरार बले बले देखा तुझे तो मुझे प्यार हो गया तेरे खयालों में ये दिल खो गया हो नईयो नईयो तेरे बिन दिल नईयो लगता तुझे देखते ही हाए दिल मेरा नचता हो नईयो नईयो मैननू दिल दिल नईयो चायता आख तू देखना चीताल मैं असे नहीं छोड़ूंगी बिल्कुल मत छोड़ना इतना हैंसम इतना इंटेलिजेंट लडगा दुभारा नहीं मिलेगा बखवास मत कर शीतल उसने मेरे तीन सवाल का जवाब के दे दिया तू उस गवार को इंटेलिजन समझने लगी हाँ कमाल कर दिया उसने तो वो बाते भी बता दी जो मैंने नहीं बताई थी क्या यह सारी बाते तू ने उसे बताई थी अहां यहाँ शीतल नहीं छोड़ूंग अपर प्रणान में दूप का जाय वो जाए तो वोड़ूंग को दूए पूड़ूंग बूग को हाँ वाइटा वाइटा येस सर तेबल नमर साथ कॉन सार तेबल नमर साथ वो है लेकिन साभ उसोर बैठना मत येले तेरी पेप्सी थैंक्स येले I'm sorry sir तुम हाँ मैं तुम्हारा कोई भाई है हाँ जुडवा विचाना नजाने कहा कहा भटक रहा है तुम्हारे लिए कहा है वो ट्राफिक हवलदार बन गया वो अरे वो मैं ही था पर तुम तो पुलीस में थे पुलीस में था वो नोगरी करके भी देख लिया मकर मोहन का सोहन से कोई मिलन नहीं हुआ फिर ये बेटर बन गया मैं उसे एक चीज का बहुत शौक था मुझरा सुनने का और यहां तो अंग्रेजी मुझरा चलता है इसलिए में नोगरी कर ली माई ये सोचरों कभी ने कभी यहां आएगा और मेरे मुला कर दाए प्लीस इस तेबल में थे प्लीस वीकी आप इसी और टेबल पर जाएए मैं आपके हाज और तो पागल यहां प्या गया कहीं तूने तो इसे नहीं बताया था कि हम यहां आने वाले तेरी कसम मैंने इस बार कुछ नहीं बताया आप इस तेबल में इसलिए नहीं बैठ सकते हो क्योंकि यह जोजो की टेबल है कौन जोजो अरे शेहर के सबसे खतरनाक आज़ी का बेटा वो हमेशा हस्ता रहता है हस्ता थे सहथ के लिए अच्छा होता है हस्ता सहथ के लिए अच्छा होता है यह मैं भी जानता हूँ लेकिन जब उसकी हसी रुख जाती है ना तो लोगों की सहथ के लिए बिलकुल अच्छा नहीं होता है और जब उसकी टेबल पर कोई और बैढ़ जाता है ना तो उसकी एक दम से रुख जाती है फिर जानते हो क्या होता है क्या होता है यह होता है यह और इनका कसुछ सिर्फ इतना ही था कि यह लोग इस टेबल पर बैढ़ गे थे बस जो जोने देखा और इनको मार फाड़ कर कट्पिस बना दिया आइडिया शीटल हाँ इसको पिटवाने का इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा अरे रहने दे कई ऐसा ना हो सब कुछ उल्टा हो जाए और अगर मैंने उसे पिटवा दिया तो लगी सॉसों की शर्थ लगी येस मैंने ही चाहता हूं कि आप देसे अच्छे आदमी कप खोटो इसमें लगे मेरबाने करके यहां से उच्छा मेरे बाप वो आगे दोड़ पोड़ करेगा हाई विखी पिर मेरे बासनो क्या बात है आज सूरज बस्चिम से कैसे निकला मैं जोइन यू प्लीज हाँ हाँ बैठिये बैठिये आप यहां कहां जोइन हो रही है अरे इस टेबल पर जोइन होता है उसके सारे जोइन निकल जाते हैं आप किसी आओ टेवल पर जाइन जा कि जाती है यह साथ प्रमर टेवले सर तो क्या हुआ यह जोजो की टेवल है एक अगर यह टेबल रिज़र्व थी तो आपको इस टेबल पर रिज़र्व की प्लेट लगानी चाहिए थी आप लोग नहीं जानते जोजो बट डेंजर आजमीं है आप क्या समझते हैं अगर व विकी भी डबल डेंजरेस है जिए विकी हाँ हाँ double क्या triple dangerous हूँ हाँ अब तो यहाँ से बिलकुल ही नहींडेंगे जाय जो जो आए या थाहँ हॉप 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 को उन बेवी डास डास बेवी प्रिस से जिए! ह हाथ यह? है अपट प्रॉश जगँ! हाँ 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 ह lumin हाँ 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 beetle हしゃे यह यह र Dziękuję है लंष करें टोग्स ही हाँ ए्लौंट हाँ हाँ! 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 आई हाँ!! बाद ही Siberian... 3 हाँ व्हु पैठीये बैठीये एक्स्कीज मी प्लीज हाँ लगता है ने आपकी शकल पसंद नहीं आए इसा फसाया है की यहां से सीधा होस्पिरल जाएगा औरे चल चल कि पास लाओ सुयाग कि अचिए कि यवार के सब्सुंट हाहा खाहा करता है अश्फरिप ग्षिध औरween दॉब खक्कान निखल गया, बहुत फोग लगी है खालगो खमक्कान फोगी बहुत करता फेटिस से और खंडर ग्या, बहुत करते है कि मर गई शीटल आउख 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 अआउख आउख आउख अफुट मे डाउख अच्छा बैप गउघ हम् ज़रा ये क्या गए तुम अपनी आउकाद प्यागए माना कि यह हमें फसाना चाहती थी इसका ये मतलब नहीं कि इसे अपने बाप का माल समझ कर ले जाओ अग्षेशग या Becca उन अपने दो याद अपन्न अभद डियो खुटुब neighborhood अुझ अुच जोजब ख भॉजब ग दॉजब हो ओॉजब खॉजब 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 nie बख, Mer ऺ ABOUT बynnhak भ भ तुम्हारी वाजा से जो इनका नुकसान हुआ है उसके पैसे दो आज के बाद तु हसेगा तो लोग तुछ पे हसेंगे आज के बाई होटल के नुकसान के पैसे तो मुझे मिलगे लेकिन इसके बदले में जोजो का बाप तेरा बहुत नुकसान करेगा यही तो मैं चाहता हूँ चल चल उससे मिलते हैं सुनिये बहुत दर्द हो रहा है यह लोग पचास डॉलर्स इलाज के लिए कम है शीतल आजकल महंगाई का जमाना है कोई बात नहीं यह आप पूरे पांच सु रख लें किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाना ओए मैडम मैंने आपको जोजो जैसे खतरना गुंडे से बचाया आपके लिए अपनी जान हतेली पर रखके उसके उसके गुंडों से जंग लड़ी इतना खून भाया इतने जखम खाये और आप अधा करने की जगा मेरी इंसल्ट कर रही है कमाल है काम लोफर के और बाते सोल्जर की बिलकुल ए जा के अपनी शकल आइने में देखो बड़ा आया सोल्जर बनने चल शीतल और हां यह जो ट्रमेटर सॉस है ना इसे साफ करना मत भूलना बड़ी घटी है हलो हलो कौन वही जो तुम्हारे दिल की हर एक बात जान लेता है तुम्हारी हिम्मत कैसे मुझे फोन करने की देखिये बड़ी मुश्की से दिल की सारी ताकत जामा करके उंगलियों को दी है ताकि तुम्हा नंबर डायल कर सके फ्लीज बिना बात के फोन मद बंद करना चीक है जल्दी बताओ क्या बात है मैं हमेशा के लिए इंडिया जा रहा हूं इसलिए आखरी बार मिलना चाहता हूं क्या तुम हमेशा के इंडिया जा रहा हूं हां यास तो तुम मुझसे आख इसलिए एक एक सेकंड मचा रहा हूँ ठीक है, बोलो क्यों मिला क्याते हो यह काड देना था काड? मेरी शादी का किस बिजारी लड़की की किसमत फूट रही है? इसकी तो मिस लड़की से शादी करोगे? नहीं, मैं कुछ नहीं करूगा जो कुछ करेगी, यही करेगी लेकिन तुम शादी के लिए रासी कैसे हुए? क्या करूँ? मजबूरी है कैसी मजबूरी? कानी में बहुत ट्विस्ट है तुम काओ, तु कहीं बैट के सुना? चीक है पृती बात यह है कि मेरे पिताजी और इसके पिताजी दोस्त है और मेरे पिताजी के पिताजी और इसके पिताजी के पिताजी भी दोस्त है और इसके पिताजी के पिताजी ने मेरे पिताजी के पिताजी से बनते समय यह वाता था कि मेरे पिताजी और इसके पिताजी की दोस्ती चार पीडी तक छलाने के लिए मेरी शादी इससे करवा देंगे अब तुम्हे बता हुआ, मैं क्या कर सकता हूं पिदाजी को टाल नंहीं सकता है, षादी टाल नहीं सकती ही, ये तो अटेल है हेले टो आटेल है विलकुल अटेल समझ गई, फैमिली प्रवल्लम हम अच्छा मैं क्या कर सकते हूं इसमें एक प्रेसंट देदो क्या प्रेसंट चाहिए अपने एक हसी मुस्कुराती वी शाम देदो जिसकी याद आने वाले जिन्दगी के अंधेरे में उजाला फेला दे बोलो मिलोगी न ओके आदमी नशे में कभी झूट ने बोलता कर्एक करेक्ट बोली नेसकता तुम्हें याद है वह सिगनल पर कुबार तुम्हारे गाड़ी मेरी गाड़ी से ठक्रा गयी यहकों में ठक्राहे थोड़ी थी वह तो अ मैने जान बूझ को थोकी थी जानबूज को ठोकी थी क्या करता तुमसे दोस्टी के लिए मिलना ज़रो नहीं था और मेरी टे लाइट डां लेकिन यह दोस्टी करने का टरीका गलत था और वो पैसे देने का तरीका तो बिलकुल गलत था वो क्या है कि लाव का एक्सपिरेंच नहीं था ना भाई हम्म तो ठीक है अब एक बात मैं भी तुम्हें बताती हूं बोलो होटेल लिटल इंडिया में मैंने तुमको चड़ा कर जियोजो से लड़वाया था है बहुत बुरी बात है हा वो क्या है कि एक्सपिरेंच नहीं था ना भाई फिर ठीक है बैटो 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 हा ने तुम्हें इतना परेशान किया उसके लिए सॉरी बोला नहीं बोला मैंने भी सॉरी बोला नहीं बोला चलो हमें एक दूसरे को अब भी sorry बोलते है Sorry एक मेरिट तुम्हारे कंट्री में sorry ऐसे नहीं बोलते है तो फिर कैसे बोलते हैं ऐसे यह सब क्या कर रहे हैं यह सब एक दूसरे को sorry बोल रहे हैं हैं? अच्छा हुआ तुमने बता दिया वरना मैं दो कुछ और ही समझ रही थी चलो हम भी एक दूसरे को sorry बोलते हैं रेड़ी वान टू त्री ठैरो ठैरो जब दो लोग एक दूसरे को sorry बोलते हैं तो उनकी ना क्यों नहीं टगराती अरे याई यह किस गलर टाइम पे ना कड़ाई है तो मैं नहीं मालब कोई बात नहीं हम किसी और से पूछते हैं अरे भाई साब भाई साब एक बात बताईए जब एक लड़का लड़की एक दूसरे को sorry बोलते हैं तो उनकी ना क्यों नहीं टगराती अरे गुष्टो बोलो माफ कीजिए मैं शहर में ना आया हूँ कोई बात नहीं हम किसी समझदर आदमी से पूछते हैं कित्थे जाना जी जाना कित्थे भी नी सरदार जी सिर्व एक गल पुछनी है ओए क्या दाज पुछो पंदरा पुछो जब लड़का लड़की एक दूसरे को sorry बोलते हैं तो उनकी ना क्यों नहीं टगराती क्या सोच रहे हो पाजी ये कोई सरगारी राज थोड़े ही है सरकार तेज सरगी है ओँ मैंनी सोच रहे है मैं ए सोच रहे है कि मेरे 20 साल होगे शादी नू आज तक मैंने अपनी वीवी नू sorry नहीं बोलिया मैंनो किसा पता लगेगा के नक क्यों नहीं टगरांदी और मेरी गाल मनों और तुसी दोनों जड़े आना आप अपसी sorry बोलके देख लो फिर पता चाल दाएगा नक क्यों नहीं टगरांदी मैं भी आज कार जाके बीवी नू बोलांगा sorry और दिखांगा नक किते टगरांदी है यह फिर गड़ी उथा ही जांदी है क्या सवजदारी की बात कही है नहीं चलो हम भी एक दूसरे को sorry बोलके देखते हैं क्यों इसलिए कि sorry उसी को बोलते हैं जिसे शादी करते हैं मैं भी तो उसी को sorry बोल रहा हूं जिसे शादी करूगा हम यह की नहीं आता तो कार्ट देख लो I love you pretty जिसकी आँखों में तुम सुमा चुकी हो वो किसी और से शादी कैसे कर सकता है फिर भी अगर तुम्हें मेरा प्यार मन्जूर नहीं तो इसे भाड़ कर चली जाना मैं हमेशा के लिए तुमसे दूर चला जाओगा और अगर नहीं तो आखे बंद कर के दिल में कहना I love you मैं फिर सामने आ जाओँगा लोफर लोफर सोल जा और अगर नहीं तो आखे बंद कर के दिल में कहना I love you मैं फिर सामने आ जाओँगा आप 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 हे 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 ला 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 यू मिला के नजर कहे के जादू गरी देखे धरदे जिगर आगे पेछे डोलकर सोजर सोजर मिठी बातें बोलकर दिल तू चुरा ले गया सोजर सोजर मिठी बातें बोलकर दिल तू चुरा ले गया सोल जय सोल जय निची बाते बोल कर दिल तु चुरा ले जया ओ यो मिला के नजर करके जादू गरी देखे दरते जिगर आगे पीछे डोल कर सोल जय सोल जय मिठी बाते बोल कर दिल तेरा उड़ा ले गया ना ना मेरी हो बन गई तू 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 मेरी जा बन गई हाजी क्यों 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 मुझे त्यार हो गया यो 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 इकरार हो गया कसम से तू बड़ा जोटा हो सनम तूने मुझे लुटा हाज यो यो मिलाते नजर करके जादू करें देखे धरते जिगर आगे पीछे डोल कर सोल जा सोल जा मिझी बते बोल कर दिल तू चुरा ले गया मेरे पास तो जडरा जा, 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 कोई प्यास न जगा क्या, क्या, कोई दर्द उठा क्या हाँ, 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 मेरा हाल है बुरा तुझे आए कोई जादू मेरा मुझे पे नहीं काबू हे यो मिला के नज़र करके जादू गरी देखे दर्दे जिगर आगे पीछे डोल कर सोलजर, सोलजर, मिठी बाते बोल कर दिल तेरा उड़ा ले गया सोलजर, सोलजर, मिठी बाते बोल कर दिल तो चुरा ले गया सोलजर, सोलजर, मिठी बाते बोल कर दिल तेरा उड़ा ले गया सोलजर, सोलजर, मिठी बाते बोल कर दिल तेरा उड़ा ले गया सोलजर, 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 मिठी बाते बोल कर प्रीथी कैं तुम भी वही सोच रही जो मैं सोच रहा हूँ? तो पर सोचना क्या? चलो उंदर जा के हम भी शादी कर लेते हैं इसके लिए तो मैं मेरे पापा से बात करनी पड़ेगी ठीक है तो उनसे भी बात कर लेते हैं कहा है वो? अलो मैं डालिंग बिटा, हाव आई यू? पापा वेरी हापी मुझे आप से किसी को मिलवाना है उसी हैंसम यंग मैन को न? जो इस वक्त तुम्हारे साथ है? कमार है पापा? आपको किसे बता चला? हमें तो ये भी मालूम है कि इस वक्त उसने कौन से रंगे कपड़े पहने हैं एक अच्छे पापा की तरह हम तुम्हारी हर खबर रखते हैं किस से मिल रही हो, कहां जा रही हो और कान तुमसे मिल रहा है अच्छा ये बताओ, तुम आ कव रही हो? आजी पापा, I love you आई लाव ये चुप अच्छा आओ परताप आओ, कैसे हो? एक डम फिट, और तुम बलदेव? हम राका है जी, हमारे भाईया सलामत रहें हम तो फिट आई फिट है आईए, आईए, कहो, कहें मिलना चाहते थे? एक बुरी खबर है अरे हम जानता हूँ जी, आप यही कहना चाहते हो न कि जस्वंद मर चुका है? नाई, उससे भी ज़्यादा बुरी खबर है रिपोर्ट मिली है, कि उससे खत्म करवाने वाला डीके है डीके? बिलकुल गलत है जी डीके साहब अपने 25 साल पुराने पार्टनर को कभी नहीं मार सकते डीके दौलत के लिए कुछ भी कर सकता है चलो मान भी लिया कि डीके साहब ने मरवाया तब भी बहुत अच्छा किया अगर उजस्वन जिन्दा पकड़ा जाता तो पुलीस उसे मार मार के सब उगलवाय लेती और फिर हमें हत्कडियां पाइना कर लई जाती इंडिया इलियो समझने की कोशिश कर विरेन कहीं ऐसा नहों कि वो हम दोनों को भी खतम करवा दे अरे हमें खतम करा देगा तो अमरीका और उरब से हत्यार जमा करके उसे इंडिया में काउन सप्लाइ करेगा उसका बाप मेरी बात मानो विरेन डीके के इरादे शुरू से ठीक नहीं थे इसलिए तो उसने हमें आज तक अपना पता नहीं बताया वो जब चाहे हम तक पहुंच सकता है लेकिन हम हम उस तक नहीं पहुंच सकते तो तुम का चाहते हो हम का करें इससे पहले कि वो वार करे हमें डीके को खतम कर देना चाहिए वैसे आइडिया बुरा नहीं है हम चार पार्टनर थे जस्वंत मारा गया बचे तीन बीके को हम मारेंगे बचे दो फिर तुम हमरी जान ले दोगे बचे तुम अरे हमका भवानी गाउं का भाईया समझा है काजी फूट डाल कर पूरा और्गनाईजेशन हर अपना चाहते हो इरादे डीके साब के नाहीं हमका तुम्रे अच्छे नहीं लग रहे हैं जबान समाल वरना परताब बाबू अपना हाथ समाल ये अगर उंगलियां ट्रिकर पर गई तो अगलियां ढूंडते रह जाओगे हम जस्वंत नहीं हूँ परताब सिंग एक तो इतनी आसानी से मरूंगा नाही पर अगर मर भी गया तो पुलीस डेपार्टमेंट की एक फायल या अगवार की खबर नहीं बनूंगा अगर तुम्रे पास हमरे कामों की फायल है तो हमरे पास भी तुम्रे कामों की फायल है हमरे मरती हूँ फायल पुलीस में पहुंच जाएगी क्या बात है जी हतियार देखके टून बदल दिये रोने की जगा हस रहे हैं भाई मान गए दोस्त मान गए तुम्हें हमने डीके को मारने की बाद इसलिए कही क्योंकि हम यह जानना चाहते थे कि कहीं जश्वंद को मानने में तुम्हारा हाथ तो नहीं अगर उसे मारने में तुम्हारा हाथ होता तो तुम मेरी बाद जरूर मान लेते तो कहो, कहा नतीजे पर पाउंचे हो? यही, कि तुम नहीं बदले, दोस्त. वही बीच साल पुराने दोस्तों के दोस्त हो, हम तीन पार्टनर्स को कोई अलग नहीं कर सकता. सिवाए मौत के. हाँ, सिवाए मौत के. विकी, वो आइलन देख रहे हो, ना? वो पापा ने मेरे पुछले बर्दे पर खरीदा था. और वो देखो, वो आला आइलन. वो सबसे पहले बर्दे पर लिया था. अच्छा? इसका मतलब तुम्हारे पापा हर बर्दे पर एक नया आइलन खरीद डालते है? हाँ, और वो भी मेरे नाम पर. ये बात किसी और से कभी मत कहना. क्यों? तुम्हारी उमर मालूम हो जाएगी. यू! विकी, वो दिखो. वो रहे मेरे पापा. हाई! कॉम माई डार्लिंग, कॉम, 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 कॉम. पापा ये है. विकी. वाउ! बिना बताए, आपको विकी का नाम भी माने पढ़ गया. जब ये मीरो दूर से मेरे कपड़ों का रंग जान सकते हैं, तो नाम भी जान सकते हैं. बेटी का रिष्टा जोडने के लिए, सिर्फ नाम ही नहीं. काम भी देखा जाता है. पापा, ये जो भी काम करते हैं, कमाल का करते हैं. अच्छा, तो फिर इनका कमाल भी देख लेते हैं? बेटी, तुम ज़र अंदर जाओ मुझे कुछ, इनसे काम की बात करनी है. हाँ तो विकी, पहले ये बताओ, जस्वंद को मारने का कॉंट्रेक्ट तुम्हें किस ने दिया था? तो आप मेरे काम के अबारे में भी जानते हैं. खेर? अब मेरे उसूल के अबारे में भी जान लीजिए. मैं कॉंट्रेक्ट लेते वक्त पैसा देखता हूँ, पैसे देने वाले को नहीं. तब तो तुमने उसे भी नहीं देखा होगा, जिसने तुमें मेरी बेटी के साथ महबबत का खेल खेलने का कॉंट्रेक्ट दिया. प्राताब सहाब, मैं कांट्राइक सिर्फ खून करने का लेता हूँ महपच के खेल खेलने का नहीं प्रीथी और मेरा प्यार कोई खेल नहीं चलो ये मानमिली आ जाए फिर भी कोई बाप ऐसे आदमी के हाथ में अपनी बेटी का हाथ नहीं देगा जिसके हाथ खून से रंगे हो अगर मेरे हाथ खून से रंगे हैं तो आपके कौन से दूद के धुले हैं मैं भी आपकी असलियत चानता हूँ हम दोनों की बिरादरी एक ही है बिरादरी एक जरूर है लेकिन हैसित नहीं जिस बिजनस में तुम किराए के एक टट्टू हूँ, उस बिजनस का मैं शेर हूँ मेरी बेटी के साथ आये हो इसलिए यहां तक पहुंच सके हो वरना मेरी इफाज़त करने वाले मेरे ये कुत्ते तुमारी हड्यां भी मुझ तक नहीं पहुंचने देते पहली बार देख रहा हूँ कि शेर की इफाज़त कुत्ते करते है मेरी दो बाते सुनिए आज के जबाने में शेर सिर्फ दो ही जगह इफाज़त से रह सकते हैं एक सरकिस में और दूसरा चिडिया घर में और दूसरी बात हैसियत की तो मेरी हैसियत वो है कि मैं आपको उस जगा पर पहुँचा सकता हूँ जिसका खाब तो आप 20 साल से देख रहे हैं लेकिन उस तक कभी पहुँच नहीं सकते मतलब है हलो तेखा मैंने अपने दो दाद के बदले में तेरा क्या क्या तोड़ा अवे ओ पॉमेरियन पिल्ले फोन अपने बाप बुल्डॉग को दे दाड का हुआ हमको पॉमेरियन पिल्ला बोलता है और हमका बुल्डॉग है बुल्डॉग बोला हमको दे फोन का रहे हमारा कुट्टा का फेमली है अरे तुम हमको मिला नहीं वरना हम तुम को भी तुड़वा फुड़वा कर पेकवा देते तुम भीलीव नहीं करेगा हम बहुत अरामी हूँ जब तुम हमसे मिलेगा ना तुम नर्वसा जाएगा हमारा कुट्टो का नहीं टाइगर का फैमली है हम लोग भॉखते नहीं हैं, काटते हैं, लोगों को कच्छा खा जाते हैं अबेडर गया क्या? बोलता का यह नहीं है, हलो, अबेड़ सुनाई देता है कि नहीं? अरे, हम अपने आप से नहीं बात कर रहा हूं, भाई, तुमसे बात कर रहा हूं कमाल है हम इतनी देर से पकपक कर रहा हूँ अरा भाई हम पागल नहीं हूँ कुछ तो बोलो टोटल 8500 प्लस 100% टैक्स का बोला कुल मिलाकर 17,000 राउंड फिगर 20,000 अबे तु किस फिगर को राउंडरी स्क्वेर कर रहा है यह उस तोड़ फोर्ड की फिगर है जो तुम्हारा बेटा मेरे घर पर करके गया है तो तु हमसे रुपया लेगा रुपय नहीं डॉलर और सुनो तीन बच कर पचपन मिनिट पर मेरा बिल तुम्हारे पास पहुचेगा ठीक चार बजे में कैश लेने आऊंगा कहता है तीन बच कर पचपन मिनिट पर बिल बेज़ेगा दस मिनिट पर पैसा लेकर चला जाएगा जैसे हम यहाँ पैसा देने के लिए बठे हैं गधे हैं हम अरे हाँ सुनो यह भाई वो हत्यार खरीदने वाले आ गए होंगे तरहां उनको यहाँ लिया कुछ कामाम करें जैन्ठलमेन हमारे पास मशीन गने मौजर AK-47 AK-56 AK-98 जो अभी तक फैक्टरी से बाहर नहीं निकली है आप भिलीब नहीं करेंगे सबके दो-दो लाख पीसेज है आपको जितनी गन्स चाहिए वी विल सेंड यू नेक्स्ट यह पाइप गन है पाइप गन याने की नल्ली गन यह नल्ली फोड़ देती है हर पाइप गन के आडर पर एक दरदन हमाम साबन फिरी मिलेगा ओ हमाम अब इने जरा हमारा बम सेक्शन तो देखाओ वाव गुड़ एडिया तो दिस्प्लेई बम अच्छा तरीका है बम का प्रचार करने का थेंक्यू यह थेट यस थीन पस्पन थीन पस्पन इस अस्री बम इस इस रियल बम प्रसरीय को! डद! फॉन की रिंग है डद! aaaa anunci डरो मत, वो पॉम नहीं, बिल है अरे तू क्या समझता है, हम डर गया हूँ अरे दिन राथ हम ऐसे बंप से खेलता हूँ, इसी का बिजनेस करता हूँ कहा है तू जॉन जॉन, क्या हो अड़ाड, वो नीचे आचुका है उसे बोल, मैं लिफ से उपरा आँ हूँ इस कमिंग बाइ लिफ्ट क्या, यस सर्थ यसे खेलो, मैं वोलो, मैं मैं अर्थ प्सेर्पई इस सर्थ घट्पई इस जॉन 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 बात, बात! इजए हूँ हो इट! प्राओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओाओ साबबास जोजो साबबास तू ने तो कमाल कर दिया हम तो तुछे नालाइक समझते थे मगर तू तू तो बहुत होसियार निकला तीरी जितनी भी तारीफ करी जाए ना तो कम और तू तू हमका बोलडाग कहा था डाग चाहे काटे या चाटे दोनों ही खतरनाक होता है इसकी पिस्टल खाली है यह यह जुद्धी खतरनाग तू जुद्धी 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 घ्लनावत वरना गोली चलेगी कनपत्टी पे और खूण कहीं और से निकले का पैसे कि यह जुद्धी झाली है जुद्धी घ्लनावत वरनावत जुद्धी जुद्धी यह कुछाई है नहीं अबड़ी औरे रमीरीन पिलिए कर फिलीए संद मनीं हम आप इन ताम बल्देव, बहुत बड़ा साउदा हो रहा है, उँ जार्ज को बलाओ जार्ज अस्पताल में है भीया अरे भाई, तो रहीम को बलाओ या कालिया को बलाओ वो दोनर भी अस्पताल में है भीया अरे भाई, उँ गुरेला भी अस्पताल में है काजी अनफर्चनेटली भईया वो भी अस्पताल में है इस अब अस्पताल में का कर रहे हैं किसी की लाश लाने गया है यह सब को एड हो गया यूनो टाओ ये सब वो एक इंडियन छोकरे की वज़े से हुआ पहले तो उसने हमारा दाज जलाया फिर उसने हमारे आदमी की पिटाई की और तो और हमको बमरिन कुटा का और इनको बूल डॉग और इसके बाद तो उसने कमाली कर दिया का क्या उसने उसने दो डैट की पिटाई की और जिदना हमने लुकसान किया उतना ही इन से पहसा ले गया साला बे सरम अपने पिटने की कहानी आई से सुना रहा है जैसे परमीर चक्र लेकर लॉटा है ताओ वो मामूली छोकर नहीं है अरे मामूली नहीं तो का किंग कांग है हमरी बेजती की कहानी फायल गई तो लट कर पटना भी न जा सकेंगे जाओ, हमरी निसांची को लेकर जाओ का कहते हैं उसे, सार्ब सूटर और कहे देते हैं, बिना सूट की ये लटे तो हम सब को सूट कर डालूंगा जाओ हराम खोर की मा आ रही है तब तो हवाई अड़ा पर उसको रिसीव करने चरूर जाएगा इसे तो मैं मारूँगा गिमें तो प्राइप तो इसे तो मैं मारूँगा गिमें अगार अगेः आएप जोजो मार जोजो मार बार जो जो पीछे ज़रा गया साला अब मार शिट ये कमबक्त कहा से आगया मा आ गया अब मार जो जो मार जो जो शांती भावी रुक जाजो जो क्या हो डाड अरे ये तो हमरी शांती भावी है इसका मतलब ये हमरे बड़ भाईया का बेटा है तेरे ताव का बेटा अपना खून है ये अपना खून अरे ये खुस खबरी बड़ भाईया सुनेंगे ना तो पट्टा की सारी जाइदाद हमने नाम कर देंगे हाँ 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 शुनेंके तो खुश हो जाएंगे सांती यह आस्ट्राइलिया में हाँ भाईया हम सच कह रहा हूं जो लड़का को मानने हम एरपोर्ट गए थे ना उही तुम्हारा बेटा है विक्की हमरा बेटा है अबरी सांती हमको तुम विश्वास नहीं आ रहा है बल देओ का तु सच कह रहा है रहे है जो तुम्हा ही वत अबरा बेटा सांती आप गलत पते पर आये हैं यहां आपकी बीवी नहीं विक्की की मा रहती है अरे जराई तो सोचो कि इतने साल बाद परदेश में किसमत ने हम सब को काहे मिलाया है इसलिए ना कि हम सब साथ रहूं और बाप के रहते हुए भी एक अनात बने बेटे को वो होते हैं जिनके सर से मा और बाप दोनों का साया उट जाता है और विक्की की मा तो अभी भी जिन्दा है अब जिद मत करो सांती आज हमरे पास इतना दौलत है कि हम दुनिया में जो चाहे खरीच सकता हूं तो जाइए इस दौलत से एक बीवी और बेटा भी खरीच ही रहते हैं जो दौलत के लिए बिखते हैं अरे भावी मान भी जाओ भाईया की तरह से हम हाथ जोड़कर आपसे माफी मांगता हूं जो इनसान अपनी धरती माईया की मान मर्यादा को बेच डाले जो हजारों बेगुनाओं की मौत के जिमितदार हो वो माफी के नहीं सजा कि अउऔर रोते हैं आप सब सकते हैं सांती आप ψ च लए सांती सांति अवरी बात तो सनो सांती भाईय यही है abroad का बेटभिक की पेटा पेटा तुम हमका नहीं जाँता हूं मैं सब सुन लिया है था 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 पेटा हमसे नाराज मत होना हम 20 साल से तुम्रे लिए तड़प रहा हूँ मैं भी अपने बाप के लिए 20 साल से तड़प रहा हूँ देखा भाया अपना खून आखिर अपनो होता है यस ताओ ब्लाड इस आफ्टर आल ब्लाड बस अब किसी तरह सांती भी मान जाए तो मा की सिमेदारी आप मुझ पे छोड़ दीजिए मैं उन्हें मना लूँगा अरे बल्दयों बल्दय फोरन एक सांदार पार्टी का इंतजाम कर हम दुन्या को बताऊंगा कि बेरेंद्र बे आुलाद ना ही है उसके कंदे से कंधा मिलाने वाला उसका बेठा हा गया वेलिकम सांदार्ग वेलिकम थी यसर्वल की मिस्टर माशल नेज़ों इंड़ा रसेफ अ शिंगा निया साहिब शिंगा शंगा शुटा कुर्फ तुम? यसमैन कुम्हारा कुई भाई है हाँ चुलवा भाई, कुम के मेले में खो गया था, तो फिर यहां क्या कर रहे हो, विचारा इंडिया से तुम्हें धून्या है, कभी ट्राम कंडुक्टर बन जाता है, कभी बैंड मेंसर बनता है, तुमको बार बार महीं मिलता हूं क्या, अरे मैं ही मोहन हूं, मैंने सोचा, मेरा बगलर बन गया होगा, यहां तो पाटियां माटियां होती रहती है, कहीं ने कहीं मुझे नाच से गाते मिल जाएगा, यह बगवान, तुने कुम का मेला क्यों बनाया? यह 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 इंजॉई यॉरसेल्फ अरे आओ परताप आओ आओ, बेलकॉम, बेलकॉम कहां रहती हो, हमने कभी देखाई नहीं तुम्हें वो यूनिवरसिटी में पढ़ती हो न, इसलिए लग रहती है भाई, बहुत-बहुत मुबारखो, बीच साल बाद तुम्हें तुम्हें तुम्हारी बीवी और बेटा मिल गया है, कहां है वो? सांती तो इस पार्टी में नहीं आ सकी, हमरे बेटे से मिलवाता हूँ अरे बिकी बेटा, जराई आओ इक्स्क्यूज मी यह तुम्हारा बेटा है? हाँ, जटका खा गए ना हमरा बेटा देखकर कैसे ना खाते? कल तक परताब बाबू हर बात में हमरे बराबर थे मगर हमार बचवा के आजाने के बाद हमरी ताकत दुगनी नहीं, चाउगनी हो गई है, चाउगनी नहीं चाचू, जटका तो दुश्मनों को लगता है, दोस्तों को नहीं और प्रताप साप तो हमारे दोस्त हैं, दुश्मन नहीं थैंक यू, गंग्राइजूलेशन हिंदुस्तान में बड़े बुजुर्ग, बुबारकबाद नहीं, आशिर्फात देते हैं अरे, तुम दोनों एक दूसरे को पहले से जानते हो का? जानते हो? अरे, विरेन, अब जटका खाने की तेरी बारी है अरे, तेरा बेटा तो ये बाद में निकला, पहले मेरा होने वाला दामाद बन चुका है मतलब? मतलब ये कि तेरा बेटा और मेरी बेटी, एक दुसरे से प्यार करते हैं का? हाँ, टाओ जी, इनी के लिए तो विक्की भहिया ने हमारे दाज जलाये थे इसका मतलब हमरा बेटा अकेला नहीं आया है, बहु साथ लाया है अरे, बल देओ, देख का रहे हो, फोरन सेंपेन खुलवाओ आज तो डबल खुसी का मोका है आज प्यार महफिल में बार बार उन पे नजर गई हमने बचाई लाग फिर भी उधर गई मैं क्या करूँ, दिल क्या करें, मैं क्या करूँ महफिल में बार बार उन पे नजर गई हमने बचाई लाग फिर भी उधर गई मैं क्या करूँ, दिल क्या करें, मैं क्या करूँ हे एए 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 आए ये मौसम आया है दिल बर कितने साल में मेरा दिल खोया है तेरे ही खयाल में ना तुम मेरा दोश है ना तेरा खुसूर है मुझ पे जो छाया है तेरा ही सुरूर है आई तू सामने धड़कन ठहर गई हे आई तू सामने धड़कन ठहर गई हमने बचाई लाग फिर भी उधर गई मैं क्या करूँ दिल क्या करे मैं क्या करूँ सोलजर सोलजर मिठी बाते बोलकर दिल तू चुरा ले गया सोलजर सोलजर मिठी बाते बोलकर दिल तेरा उड़ा ले गया तन्हाई कहती है कुछ मीना कहना है बाहों में सोनना है बलकों में रहना है सासों को बांधा है सासों की दोर से तोड़े ना तूटेगी दुनिया के जोर से दा मन में तूटके मैं तो बिखर गई हमने बचाई ला फिर भी उधर गई मैं क्या करूँ दिल क्या करें मैं क्या करूँ मैं फिल में बार बार उन पे नजर गई हमने पचाई ला फिर भी उधर गई मैं क्या करूँ दिल क्या करें मैं क्या करूँ टैड हम कहां जा रहे हैं पेटा तुम हमरे वारिस हो इसलिए तुमरा यह जानना बहुत जरूरी है कि हमने अपने जिंदगी में का कमाया है और कहां चुपाया हूँ आओ इरास्ता हमरे उस सीक्रिट जगा की तरफ जाता है जहां का पता किसी और को तो का हमरे भाई बलदेव को भी ना ही है बेटा हम तुमको यह इसलिए लाया हूँ ताकि हम तुमें अपना बिजनिस का राज बता सकूँ आखर तुमी को तो हमरा बिजनिस समालना है आओ आओ बेटे आओ आज हम बहुत खुस हूँ बहुत खुस तुमने एक दिन में हमरी सालों की तमना पूरी कर दी बेटे हर बाप की तमना होती है कि वो अपने बेटे की शादी करे अरे इसलिए नहीं जी बलकि इसलिए कि तुमने उस कमीने परताब की बेटी से प्यार करके उस हराम जादे को हमरे कदमों मिला दिया यह आप क्या कह रहे हैं, प्रताप साब तो अपके दोस्त है अरे कहे का दोस्त, उट तो ऐसा दोस्त है, जो मौका मिले तो दोस्त का भी गोस्त खा जाए लेकिन हम भी कम नहीं हूँ उजादू गर की कहानी सुनी होगी जिसकी जान एक तोता में थी वैसे ही परताप की जान हमरे मुठी में है मैं समझा नहीं अरे वही समझाने तो हम तुम्हें याँ लाया हूँ थेरो ये उज तोता जिसमें परताब के सारे काले कर्टूतों का सबूत दिन और तारीक के साथ लिखाऊंग यह रेखो यह हमरा तीसरा पार्टनर जस्वंत यह अब इस दुन्या में नहीं रहा और यह रहा हमरा चौथा पार्टनर डीके यह अब इंडिया में रहता है आपने सही कहा प्रताब सिंग की जान पाके आपकी मुठी में है लेकिन बेटा परिसानी यह है कि सुस्री हमरी जान भी उसकी मुठी में हाए हमरी भी ऐसी ही एक फायल प्रताब के पास है इसलिए तो से समदी बनाने के लिए तैयार हुआ हूँ ताकि दामाद बनकर तुम उसके पास से हमरी उप फायल निकाल कर ले आओ फिर देखना हम कैसे समदी बनकर उस कुत्ते का समाधी बनाता हूँ और फिर अपना सारा बोच तुमारे कांधे पर डालकर चैन की नीन सोंगा वो बेटा ही क्या जो अपने बाप को चैन की नीन न सोला सके कि अपना हूँ कि अपना अपना फिर देख सेघ्ट प्ठाइब नुर्णाएब रिर्ट पाइब धंदार कर दो आंव करेंग करेंग क्या प्यब्य ढहां झाल झाल ठीक ही ए? प्योग कि यह प्यूद्ग फॉद्ग भीक्ट ही चॉद्ग भीकाल भीक्योग मों प्यूद्ग कि भीक्योग कोँड़न प्यूद्ग ཉ༨ོ ཉྱོ ཏགས ཅགྱས གགས ཉགས གས Good morning Chachu Good morning Bachua Good morning Jojo Good morning big brother Chachu རླśe dad नहीं घी अब हम कहा बताएं बजवा, तुम भिलीब नहीं करोगे, चुबासे किसी ना भूना चुका है, किसी ना इंक्वारी हुआ है, मगर किसी को कुछ पता होता भी तो बताएंगे न कि तुम्हाई पिताजी कहा है, हलो, बिक्की, कहा बोल रहें जी, हाँ, हाँ, इधरी है, अब तुम बच कर कही नहीं जा सकते, तुम्हारा राज खुल गया है लड़के, राज, कौन सा राज, कुदा ही सुन लो, हलो, हलो, तुम हो, नर्वस आ गए थे न, हाँ, क्या आपको याद है आज एक लड़की का बुद्दे है, नहीं तो, किस लड़की का, है एक भुली भाली सी लड़की, जो एक बुद्धो भुलककर लड़के के प्यार में फस गई है, अब भुलककर है, तो भुली जाएग न, ये बात तो लड़की को प्यार करने से पहले ही सोचते नहीं थी, उस बिचारी को लब का एक्सपीरेंस नहीं था न, इसलिए गलती हो गई, अब बताओ, वो क्या करे, लड़की को चाहिए भरोसा रखे, मैं उस बुद्धो लड़के को पकड़ कर लाता हूँ, लेकिन अजी तो हो सकता है, कि लड़का देखता ही रह जाए और लड़की किसी और के साथ चली जाए, ठीक है, तो फिर देखते हैं, हाई। हाई लगता है किसी का दिल जल रहा है मेरे दिल जिगर से गुजरी है एक लड़की इधर से गुजरी है मेरे दिल जिगर से गुजरी है एक लड़की इधर से गुजरी है गोरे गोरे गालो वाली, काले काले बालो वाली, बैकी बैकी चालो वाली, मस्ती सोला सालो वाली, दीवा ना करके गई लगता है कहीं आग लगी है पायर ब्रिगेट बुलाओं हाई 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 तेवी आखे हाई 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 तेरी बातें लगती है मुझे को प्यारी हे मेरा चैन लुटा है तेरी इन अदाओं ने तेरे खाब रहते है मेरी इन निगाहों में अभी अभी आई हो रुको जरा जाओ ना कोई देख लेगा यूँ मुझे तुम सताओ ना बच के नजर से गुजरी है एक लड़की इधर से गुजरी है गोरे गोरे गालो वाली कल कल मिलने वाला वादा देखो तुम भूल न जाना मैं जो भूल भी जाओ तुम मुझे याद दिलाना ओ घड़ी तो घड़ी की भी दूलिया सताती है ओ तुझे रात दिल मेरी धड़कने बुनाती है बड़ी प्यास जादी है बड़ी बेकरारी है बस तेरी तमना है तेरी हुमारी है हां देखो किधर से गुजरा है एक लड़का इधर से गुजरा है सीधा सादा बोला बाला मुझे तड़पाने वाला मेरे दिल जिगर से गुजरी है एक लड़की इधर से गुजरी है गोरे गोरे गालों वाली काले काले पालों वाली बैकी बैकी चालों वाली मस्ति सोला सालों वाली दिवाना करके गई झाय प्रूस्ट आफॉ तो दया तुने ऱ्मार भईया को उठा लिया Excuse me, what's he saying? He's crying for Tau. Chachu, Chachu, आप रो के रहे हो, यह पलीस क्यों है है है? तुम बिलिब नहीं करो के बच्वा, तुमारे पिताजी को किसी दर दपका दिया. क्या? आपकाने के बार लाश मश्लियों को किला दि, कुटों को किलाया होता, तो Tauji के हटिया तो बिल जाती अंतिम संसकार के लिए है. अब उनकां अंतिम संसकार के लिए है? Excuse me, the cigarette lighter was found at the murder side. Do any of you recognize it? यह कहा कहरा, कुछ समझ में नहीं आरहा है? Dad, यह पूछ रहा है, की lighter किसका है? अब का नहीं वालादे किसका है, हमारा भाहिया तो चाचू. This belongs to my father. तुमने कैसे कह दिया कि यह lighter भाहिया का है? उन्होंने बीच साल से cigarette को हाथ तक नहीं लगाया था. चानता हूँ, Dad शेगरेट नहीं पीते थे. यह lighter उसका है, जिसने उन्हें मारा है. मैंने जूट इसलिए बोला, क्योंकि पुलीस उसका कुछ नहीं बिगार सकती. अरे कौन है वो? हमका पता उनका नाम. उसने भाईया को मश्मी को खिलाया था ना. हम उस सासुर को कीले मकोड़ों को नहीं खिलाया, तो हमारा नाम बल्देव नहीं. हमका पता कौन है वो? याद कीजिए, आपने ये lighter का हाँ देखा था. ये lighter तो परताब का है. रामजादे ने रिष्टेदारी के लिए हाथ बढ़ा कर. इतना अपड़ा दुका थी है. मैं उस बास्टर्ड परताब के सिरे में सारी गोलिया उतार दूगा. नहीं, जोश में काम करने वाले या तो मिट्टी के नीचे होते हैं, या लकणियों के उपर. इसलिए जोश से नहीं होश से काम करना होगा. चाचू, अपने सारे आदमियों कोई खटा कीजिए. हम एक साथ प्रताब पर अटाक करेंगे. चेक्पोस्ट? अब का करे बच्वा? तारे हथियार चुपा दो. जो, जो, फोन करो. इस सर्थ, हाइड ये वेपन्स. इस सर्थ के बन्काली क्यों ए? अदेक्टाओं. कि अजिए खवाँ है थाँ हैं? आया वाँ है कि अजिए ख़ाँ वे इस प्रूपल मत अभूफ मत अथ ख़ब कि अभूप कीज़ की शएल की शएफल वब दोई बूई वोज दोब दोई काबश किकी प्रताप साहब, मैंने विरिंदर उसके सारे साथियों को मारने का अपना वादा पूरा कर दिया पूरा नहीं, आधा, मेरी वो फाइल कहा है, जो विरिंदर के पास थी वो भी आपको मिल जाएगी पहले आप पृती का हाथ मेरे हाथ में दिने का अपना वाधा पूरा कीजिए बोलिये कब दुलहा दुलहन जब चाहें हम तो दिल चाहें तुम्हारा वादा है वादा हमारा समझो नजर का इशारा तुम हमें दिल तो दो फिर देखो होता है क्या सोना सोना ये नहोना दिल ते राह मिना मांगदा हम तो दिल चाहें तुम्हारा वादा है वादा हमारा यू न शरारत करो चाहत से तुम न डरो जाओ जी रहने भी दो एक कुछ हमको कहने भी दो छोड़ दो छेड़ना ऐसे सताओ न तुम यू हमें इश्कु में पागल बनाओ न तुम लू जी हम चली चली ऐसे नो पड़ो गले जाने जान सुनो सुनो देदो मुह बजरा है सुना सुना ये न होना दिल तिरा हमे न मांगता हे हम तो दिल चाहे तुम्हारा वादा है वादा हमारा दिवाना पन छोड़ दो ये रिष्टा तुम जोड़ दो जाने दो जाना है ख़ए यो न छोड़ाओ नजर तुम हमें चाहते कैसे भरोसा करे प्यार में हम कभी ऐसे न धोका करे पीछे क्यों पड़े हो तुम्हें जित्ते क्यों अड़े हो तुम्हें गुस्सा है बुरा सनम लो आशी की का मजा सुना सुना इन हुना दिलती रहा मिना मांगता सुना सुना ये न होना दिलती रहा मिना मांगता राइट वही फाइल है यकिन नहीं आता कोई किसी से इतना भी प्यार कर सकता है जितना तुम प्रीती से करते हो सिर्फ मेरे कहने पर उस से शादी करने के लिए तुमने अपने बाप को मार दिया वो मेरा बाप नहीं था क्या? विरेंदर जैसा कमीना मेरा बाप हो ही नहीं सकता उसे मैंने अपना बाप इसलिए बनाया था ताकि मैं उस तक पहुँच सकूँ अगर विरेंदर तुम्हारा बाप नहीं था तो उसने तुम्हें अपना बेटा माना कैसे? अपनी बीवी की वज़ा से पर सो पहले उसका बेटा खो गया था मैं उसका खोया हुआ बेटा बनकर उसके सामने पहुच गया और अपने बेटे की याद में आधी पागल हुई मा को यकीन दिलाना कोई मुश्किल काम नहीं था वाह! क्या चाल चलिए तुमने एक तीर से कितने शिकार कर लिए विरेंदर की दौलत, मेरी बेटी और मेरा भरोसा तीनों हासिल कर लिए मैं तुम्हें जितना चालाक समझता था तुम तो उससे भी ज़ादा चालाक निकले हां? आज बाप बना कर तुमने विरेंदर को मारा कल मेरी दौलत हासिल करने के लिए ससुर बना कर तो मुझे भी मार दोगे लेकिन माई दियर सान इन लौ मैं विरेंदर की तरह बेवकूफ नहीं हूँ फाइल मेरे पास आ चुकी है इसलिए गुद्भाई माई डियर फादर इन लौ आप तो विरेंदर से भी ज्यादा बेवकूफ निकले ट्रिगर दबाने से पहले ये तो देख लिया होता कि इसमें गोलियां है भी या नहीं हरे जो विरेंदर की तिजोरी से आपकी फाइल निकाल सकता है उसके लिए आपकी पिस्टॉल से गोलिय निकालना कौन्ची बड़ी बात है अरे बिटे अरे मैं तो मजाख कर रहा था यार मजाख का रिष्टा जी जा साले का होता है ससुरतामाद का नहीं इसलिए अब एक सीरिस बात सुनिए विरेंद्र को मैंने आपकी बेटी के लिए नहीं बलकि टीके के लिए मारा था टीके के लिए? हाँ उसने मुझे तीन आदमी को मारने का कॉंट्राक्ट दिया था एक चस्वंत तूसरा विरेंद्र और तीसरे आप तो आए दो अपनी बेटी को जिसकी वज़ा से आप अब तक जिन्ता है मैंने आप तक पहुँशने के लिए उसे सीरी जरूर बनाया था लेकिन मैं उसे सच मुझ इतना प्यार करने लगा हूँ कि उसकी आँखों में आँसों नहीं देख सकता वेखी कल तक तुमने प्रीती के दिल को जीता था आज मेरे दिल को भी जीत लिया है दिल की बात छोड़ी और दिमाग की बात सुनिये डीके आपको मार के हंडिट पसंद का मालिक बनना चाहता है मैं डीके को मार के आपको 100% का मालिक बना सकता हूँ लेकिन D.K. का पता मैं जानता हूँ आप हिंदुस्तान चलने की तयारी कीजिए उस कमीने D.K. को मारने के लिए मैं हिंदुस्तान तो क्या कहीं भी चलने के लिए तयार हूँ अपसे कुछ तेर पहले मैं अपने आपको दुनिया की सबसे खुशनसीब लड़की समझती थी लेकिन आज अपने बाप और विकी की बाते सुनने के बाद मेरा इन सारे रिष्टे नातों पर से विश्वास ही उड़ गया है अगर आप सुनेंगी तो आप जीतेजी मर जाएंगी जिसे आप अपना बेटा समझती है वो आपका बेटा नहीं है वो आपका बेटा इसलिए बना ताकि वो आपके पती को मार सके माची उसी ने आपके पती का खून किया है आपको विद्वा बनाया है वो एक धोके बाज एक कातिल है मैं जानती हूँ विठी मेरा बेटा नहीं है उसने मुझे कोई धोका नहीं दिया बलके खुद मैंने धर्ती मा के सीने से एक पापी का बोज अटाने में उसकी मा बनकर उसका साथ दिया और उसने मेरे पती का खून नहीं किया एक देश दुरुही को उसके गुनाओं की सजा दी है बेटी जो देश के लिए जान देते हैं वो शहीद कहलाते हैं जो देश के लिए जान लेते हैं वो कातिल में ही सोलजर कहलाते हैं और इस सोलजर की कहानी इस विदेशी धर्ती से नहीं बरसों पहले हिंदुस्तान की रितेली सरहदों से शुरू ही थी जहां मेरे पती और तुम्हारे पिता अपने तीसरे साथी जस्वन के साथ मिलिटरी में सर्विस किया करते थे और वहां की हत्यारों को चुरा कर अपने डी के नाम के साथी को बेचा करते थे एक पारविकी के पिता, नीजर वीजे मलोतरा ने इन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया अपने जिर्म को चुपाने के लिए इन गद्दारों ने उनको मार डाला हत्यारों के चोरी का इल्जाम भी उन्हीं पर लगा दिया हम हत्यारों का ट्रक लेकर सरहत के लिए जा रहे थे कि अचानक ट्रक खराब हो गया मेजर विजे मलोतरा ने हम तीनों को मदद लाने के लिए कैम्प भेजा रास्ते में हमने देखा एक सिविलियन ट्रक चला आ रहा था हमरा माता ठंका और वापस आकर हम का देखते हैं कि गाड सारे मरे पड़े हैं और विजे मलोतरा और उनके साथी हतियारों को निकाल कर अपने टिरक में डाल रहे हैं हमने उनको ललकारा जवाब में उन्होंने गोली चलाई हम पर मजबूरी में हमें भी गोलियां चलानी पड़े कोर्ट ओफ इंक्वाईरी के तहत सुबेदार प्रताप सिंग नायब सुबेदार विरेंदर सिंहा सिपाही जस्वन दलाल के आँखों देखे बयान के मताबिक लेट मेजर विजे मलोतरा पर देश की रक्षा के लिए मंगाए हतियार लूटने और हतियारों की रक्षा करने वाले गार्ट्स को वाले एकित रखेदार प्रताई मापड़ मैटल चिरा बेड़ मापड़ मिजड़ को हाँ सारव निए सार आफ के सामने इन मैटल्स की छिन रहे हैं लोग यह गदान निये सार यह तो शही देश ये तो शहीत है स्हर ये तो देश के लिए शहीद होगे जै .. हम लास को नहीं जलाने देंगे ... या बनूटर अजको नहीं जलाने देंगे हम अपने पभुत्र समीन पर किसी गद्दार की चिता महीं जलने देंगे हमोर दार, इस चीता को हाथ मत लगाए ना एक दो इस लाश को आर, वी हो इसे को मौ! मौ! पत्भा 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 , पत्भा पापप। पाप्प। पाप्प। पाप āँ उस शहीद को तो धरती मान ने अपनी गोद में ले लिया लेकिन उसके बाद भी इन गद्दारों के बुरे इरादे खत्म नहीं हुए उन्होंने विकी की मा के माथे पर बदनामी का दाग लगा कर मा बेटी को बस्ती के बाहर निकलवा दिया बेहन, मैं आपको और राजू को ले जाने आई हूँ हम कहीं दूर जाकर रह लेंगी नहीं अगर मैं यहाँ से चलेगे तो उनकी आत्मा यह कहेगी कि और उनकी तरह मैं भी उन्हें गद्दार मान कर चुर कर चलेगी हो सके तो राजू को यहाँ से ले जाओ लेकिन बेहन यह आपकी बगएर कैसे रहेगा मेरे बगएर रहने में इसकी भला है यह मा को भूल कर जी सकता है लेकिन यह कि लोग इसे बाप की याद दिला दिला कर माँ डालेंगे इससे ले जाओ ले जाओ इसे यहांसे ले जाओ तुम मुझसे अलग होकर रह लोगी नहीं पृटे नहीं तुम उससे अलग कहां हो रहा है तु तो हर बल, हर सास में मेरे साथ है ठीक है माँ, तुम कहती हो तुम्हें, चला जाता हूँ हाराजा और उस दिन से लेकर आज तक, ना कभी उस्मा ने अपने इस बेटे को देखा, ना कभी इस बेटे ने अपने उस्मा को रेकिस्तान की तप्ती रेत में, बीस साल से वो देवी, आज भी लोगों की नफरत और अपमानों को सहती हुई, उसी मंदिर में बैठी है क्या बात है बेटी, कहीं ऐसा तो नहीं, कि तो अपने आपको मुझे विद्वा बनाने के लिए को नेकार समझ रहा है, मैंने तो अपने आपको उसी दिन विद्वा मान लिया था बेटे, इस दिन मेरे पती की बेचे हुए बारूत से, स्कूल में पढ़ते मासुम बच्च हरी जो इनसान, हजारों सुहागनों की सिंदूर को मिटाने का, और मासुम बच्चों की मौत का जिम्मेदार हो, उसके नाम का सिंदूर मैं तो क्या, कोई भी हिंदुस्तानी औरत अपनी मांग में कभी नहीं सजाएगी, कभी नहीं सजाएगी मुझे तो तुझ पर फखर है बेटी, कि जो सर मेरे पती के वज़े से दुनिया के साम्टी चुक गया था, वो आज तेरी वज़े से फेर उट गया कहते हैं कि इनसान को भगवान की दी सौकात में, सबसे कीमती सौकात मा होती है मैं कितना किस्मत वाला हूँ, कि मुझे दो तो माहे मिली है I'm sorry, Vicky प्रीटी तुम्हे जो किया अंचाने में किया लेकिन अब जो मैं करने जा रहा हूँ, उसे चान कर तुम मुझसे प्यार नहीं नफरत करोगी मेरे दुश्मनों में सबसे उपर तुम्हारे पिता का नाम है अगर एक पत्नी इंसानियत के लिए अपने पती के av तुम्हारा साथ दे सकती है तो एक बेटी भी इंसानियत के लिए अपने पिता के खिला जा सकती है हालो, मैं राज बोल रहा हूँ राज, तुमने फोन क्यों किया, जो कुछ भी कहना है फेक्स करो अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं कल मैं प्रताप को लेकर बार्ड मेरा रहा हूँ मेरा यहां का काम पूरा हो चुका है अब वहां आकर मुझे सिर्फ एक काम करना है टीके को बेनकाब करना जस्वंत कहिए सिपी सहाब मेरे आदमी ने नकली गोली से बेहोश करके तुम्हें मारने का जो ड्रामा किया उसे मेरा प्लान काम्याब हो गया तो मुझे यहां कब तक रहना पड़ेगा अब तुम्हें यहां रहने की कोई जरूरत नहीं क्योंकि जो इंफर्मेशन तुम मुझे देते रहे उससे मेरे आदमी ने विरेंदर और उसके साथियों को खत्म कर दिया और कल प्रताब को लेकर वो बार मेरा रहा है अधर तकर बаноचे अपैने सहुने अधर इंफलिगर ने सह काई मेरे वो एंपियोंका अभरोड़े प्रद्ष lessय को फ्रोजम है यहरी ऐ दुम्हें भonne यहरी बिलार की अल्यन इतनी अजीब बात है कहानी जहां से शुरू हुई आज वहीं खत्म होने वाली है लगता है आप ए जगा से वाकिफ है अब तुमसे क्या शुपाना यही वो जगाए जहां से हमारा बिजनस शुरू हुआ और यही वो जगाए जहां मौत हम तीनों को छूकर चली गई कैसे? था एक हराम जादा मेजर विजय मलोतरा साला अपने आपको देश का रखवाला समझता था उसने हमें पकड़ लिया अगर वक्त पर डीके नहीं पहुंचता तो वो हम तीनों को खत्म कर देता बहुत ताकत थी उस कुटे में लेकिन किस्मत हमारे साथ थी हमने विए उस हराम जादे को ऐसी मौत दी कि वो एक मिसाल बन कर रह गई क्या किया था आपने? देश भक्त को देश द्रोही साबित किया था सूर के बच्चे की लाश तक नहीं जलने दी हमने आज भी कुछ लाशे गिरेंगी जिनकी चिता नहीं चलेगी येस डी के और उसके साथियों की गाड़ी क्यों रोक दी? इस मंदर में एक देवी पिछले बीस सालों से बैठी है सुना है जो उसके दर्शन कर ले उसकी मनों कामना जरूर पूरी होती है आईए दर्शन कर ले दर्शन तो हम जरूर करेंगे ताकि डी के की लाश के दर्शन भी जल्दी हो जाएं आईए आईए गया जरूर के ले है अएंगे जल्दी हो में ये जल्दी हो गजया जरूर चौरी जल्दीर जल्दी एंगे कर दो कर दो बीस साल से अपने लिए घिना और तिरसकार भरी आंके तुम मैंने रोज देखी है लेकिन अस वो भरी आंके तुम पहली बार देख रही हूं राजू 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 बीस साल तक अपने से दूर रखा अब मा होकर भी तुझे मा का प्यार नहीं दे सकी मुझे मुझे माप कर देना राजू मुझे माप कर देना बीटा नहीं मा तुम मुझे से दूर नहीं थी यह देख देख तेरे चर्णों की धूल हमेशा तेरा आशिरवात बनकर मेरे साथ रही माप अब तेरी प्रतिक्षय और मेरी प्रतिक्या पुरी होने का समय आ गया है देख देख मैं यहां किसे लाया हूँ तुम मा बेटे इस गाव में नहीं रह सकते यह यहां से ऐसे नहीं जाने वाली इसके माधे पर एक ऐसा दाग लगाना होगा कि किसी को मू दिखाने लाइक न रहे बढ़ते अचवा पुर जाईना होगा हनु मैं पुर्णен다 मैं जार ओङो झाच जारत inclusive पुर्णो मैं पुर्णा मैं पुर्ण veggie गीता? मैं इसी देवी का बेटा हूँ ये वही देवी है जिसके माथे पर सिंदूर की जगा तुम लोगों ने बदनामी का दाग लगाया था मैं उसी विजे मलोतरा का बेटा हूँ जो शहीद होकर भी तुम लोगों की वज़ा से देश द्रोही कहलाया जानता है मैं तुझे यांक्यों लाया ताकि जिस धर्दी पर धर्दी की सबसे बड़ी नाइंसाफ है हुई इंसाफ भी उसी धर्दी पर हो और सालों से इंसाफ के लिए इस विराने में तबस्या करती मेरी माँ आज अपनी आखों से इंसाफ होता देगे प्रताप सेंग बगर आवाजे कभी नहीं मरती तोफान में अपने पती को ढूनती है एक मा की चीक सुन स मरे चिकाया रहते हैं सब मरे चिकाया ठीके, ठीके नहीं, जस्वन्थ, निगाल, जस्वन्थ, मैं तुझे बहुत पहले ही पहचान गया था, जस्वन्थ, तु यहां आया नहीं, लाया गया है, राजू के प्लान के मताबिक, मैंने तुझे प्रताब के आने की खबर दी, जान बूच कर तुझे छोड़ा, क्योंकि हम जानते थे, अपने बिजनिस के लिए तु इसे बचाने यहां जरूर आएगा, और क्योंकि जस्वन्थ को कानून की माफी मिल चुकी है, तु ये काम जस्वन्थ बनकर नहीं, बलकि टीके बनकर करेगा, दुगने हिस्से के लिए तु अपने साथ्यों को धोका दे सक्ता है जस्वन्थ, हमको नहीं, यू आर अंडर आर्रेस्ट! जाजू दू क्या समझता है अपने आदनियों को बचाने के लिए जस्मन तख्या लाएगा जाजू को बच्हेचेचे दहलाचें, मुचेचेचे हास झिथ फस्माना कलो कि फूजदे, फूजदे फूजदे पलो बजैचे livre बाजू बाजू लाजूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूूू जस्वंत ये कमीना बेचर विजे मलोत लगा बेटा है इसका बाप मर के यहां दफन हुआ था इसे जिन्दा गार दो इसका बाप मर के यहां दो इसका बाप लिए इसका बाप मर कि यहां आप जसndटो reveal कर दो कर दो कर दो कर दो सूज एखे कर दो कर दो हुआ कर दो एख कर दो कि जस बीडेन कि अारे कि ए सकती हुः नह से कि ए ओctionने नह सखड़ी कि ए और गोसे और्सोंतhaft आयर योसा सेयाँल हुआ। हु़ आ आ आ आ में आखास। अजिशे इए अए आमें मार डालेगा कि आखास। कि नंगता कि आकाने और युआ भॉआखास। कि वाखास। कि उनला के भी चुआ युआखास। झाल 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 मैं तुम लोगों को नहीं मारूंगा कितना कितना रह्म दिल है आखिर आखिर मेरा दावाद है उपर देखाओ नहीं और यह कितना हमें नोच नोच कर जिन्दा का जाएंगे राजू राजू तुम मैं गोली से मार दे राजू गोली से मार दे मुझे जान से मार डाल भकवान के वास्ता है तुझे मैंने कसम खाई थी कि तुम लोगों को ना चिता की आख मिलेगी ना धर्दी मा की गोद ने राजू ने ने राजू ने राजू राजू ने तेरे देश बत बाप के खिलाव जूटी कवाई दी थी संगीनों से गोद गोद के मारा था असली कंदार तो हमें जल्दी रिवॉल्वर निकाल और मार डाल मुझे अरे तू तो बड़ा लिका है समझदार है मारता क्यों नहीं एगावालो हम सारे जुर्म खबूल करते हैं इनकी दोंसे हमें बचालो हम चल भी नहीं सकते हमें मार डालो अरे रुखजा रुखजा कहा जा रहा है तू अरे तेरे देवी जैसी माह के माते पर मैंने लिखा था कि उसका पती देश रोही है अरे तू भी मेरे माते पर गोलियों से लिख दए कि मैं कुटा हूँ कमीना हूँ सुवण हूँ रुखजाओ हमें छोड़े लगावालो लूर्ट जनरल सलूट सलामी शेस्ट सलामी शेस्ट कर दो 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 कर